Hello and welcome to 15th B episode of knee pain relief series. I am Doctor Varun Wasil और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे मेनिस्कस टीयर की एक्सरसाइजेज और उसके टेस्ट के बारे में। जैसे कि पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था 15 पार्ट ए जो था हमारा फर्स्ट पार्ट, उसमें मैंने बताया था कि मेनिस्कस टीयर होता क्या है, तो आप उसको जरूर देख लें जाके। अब हम देखेंगे meniscus tear test कैसे करते हैं। तो ये फिजियोथेरेपिस्ट के लिए, ऑर्थोपेडिशियंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है और आपको भी पता लग जाएगा। सबसे पहले तो मेनिस्कस टीयर जब होता है तो हमारा जो जॉइंट लाइन होता है, यानी कि टीबिया के बिल्कुल साथ जो हमारा जॉइंट लाइन जा रहा है, वहाँ पे प्रेस करने में पेन ज़रूर होता है मेनिस्कस टीयर में। और थोड़ी सी हमारे क्या करते हैं, जो पोस्टीरियरली जो पेन होता है वो कई बार पेशेंट को यहाँ पे पोस्टीरियर एस्पेक्ट पे भी फील होता है, तो इससे हमें पता लग जाता है मेनिस्कस टीयर है। अब हम टेस्ट करने लगे हैं mcmurray test, क्योंकि mcmurray test की जो रेलिवेंसी है, जो हमारा उसकी रिलायबिलिटी है, वो 60 to 70% है, तो इसलिए हमें mcmurray test physical examination में करना ही होता है। तो इसके लिए हम मीडियल मेनिस्कस के लिए सबसे पहले करेंगे। तो मीडियल मेनिस्कस टेस्ट करने के लिए हमें बिल्कुल फ्लेक्शन में ले जाना है नी को, और नी को फ्लेक्शन में लेके जाके हमारा जो टीबिया है उसको हमने एक्सटर्नली रोटेट कर देना है, यानी कि लेटरल रोटेशन बाहर की ओर। अब बाहर की ओर रोटेट करके साथ ही हमने वेलगस फोर्स देनी है। वेलगस फोर्स वो होती है जो नी को हम देंगे मीडियली, तो इस तरह से हमने पुश कर देना है। अब नी को फोल्डेड पोजीशन से हमने एक्सटेंशन में लेके आना है, यानी कि सीधा करते करते। अब इस पोजीशन में हमारा जो पोस्टीरियर हॉर्न होता है, पोस्टीरियर पार्ट होता है मीडियल मेनिस्कस का, वो एकदम से <coughs> स्ट्रेस में आ जाता है, तो इसलिए हमें इससे पता लग जाता है। अगर इस तरह जाते जाते नी को सीधा करते करते पेशेंट को शूटिंग पेन होता है, स्लैपिंग साउंड आता है या पॉपिंग साउंड आता है, तो समझ लीजिए मीडियल मेनिस्कस में प्रॉब्लम है। ऐसे ही लेटरल मेनिस्कस को करने के लिए तो ये बाकी जो मीडियल मेनिस्कस का है वो हम different different angle of flexion से टेस्ट करते जाएंगे, तो इसमें हमें प्रॉब्लम का पता लग जाता है। इसी तरह लेटरल मेनिस्कस के लिए हमने नी को फ्लेक्स करके इसको टिबिया को मीडियली रोटेट कर देना है अंदर की तरफ, और हमने देना है वेरस फोर्स, यानी कि बाहर की ओर। अब वेरस फोर्स देते हुए हमने इसको एक्सटेंड करते जाना है, करते जाना है। इस तरह से हमारा जो लेटरल कंपार्टमेंट है, जो लेटरल मेनिस्कस है, वहाँ पे जाके स्ट्रेस आता है, तो हमें एक स्लैपिंग साउंड, पॉपिंग साउंड या पेन अगर पेशेंट को फील होगा, तो ये हमारा लेटरल मेनिस्कस का टेस्ट हो गया। तो इस तरह से mcmurray test होता है। इसी तरह से एक होता है एप्लेस टेस्ट। अब एप्लेस टेस्ट के लिए हमें पेशेंट को उल्टा लिटाना होता है। तो चलिए अब देखते हैं एप्लेस टेस्ट कैसे करते हैं। एप्लेस टेस्ट में हमें डिस्ट्रैक्शन और कंप्रेशन दोनों कंपोनेंट्स को देखना होता है। अब इसमें पेशेंट को अगर डिस्ट्रैक्शन करके, ये हमारा मीडियल रोटेशन और एक्सटर्नल रोटेशन, इस तरह से अगर हमारा प्रॉब्लम आता है पेशेंट को, तो ये लिगामेंटस होता है। और मेनिस्कस टीयर में हमें इस तरह से कंप्रेशन देके पेशेंट का हमने मीडियल रोटेशन और एक्सटर्नल रोटेशन करना होता है। इससे हमें अगर पेन आए पेशेंट को तो इससे पता लग जाता है कि मेनिस्कस है। तो जब भी हमने कंप्रेशन के साथ हमारा पेन आ रहा है तो मेनिस्कस है, अगर डिस्ट्रैक्शन करके पेन आ रहा है तो वो लिगामेंटस है, और अगर डिस्ट्रैक्शन करके कुछ नहीं हो रहा तो समझ लीजिए ये मेनिस्कस का कंफर्म टेस्ट हो जाता है। तो ये था एप्लेस मैन्यूवर। तो इसी तरह से हमारा ये हुआ टेस्ट। अब चलते हैं हम एक्सरसाइजेस की तरफ। तो अब आते हैं मेनिस्कस टीयर की एक्सरसाइजेस की तरफ। तो एक्सरसाइजेस में हमने सबसे पहले ये ध्यान रखना है, जब भी मेनिस्कस टीयर होता है तो पेशेंट का जो नी होता है वो पूरा एक्सटेंड नहीं होता, थोड़ा सा फोल्डिंग पोजीशन में रहता है, क्योंकि इसमें पेशेंट को रिलीफ मिलता है। और अगर एक्सटेंड करने की कोशिश करिए तो उसको बहुत पेन होता है। तो नी फोल्डिंग पोजीशन में रख के ही पेशेंट रहता है, तो इसलिए इसमें इन्फ्लामेशन भी होती है। तो इसलिए हमने सबसे पहला काम क्या करना होता है, ये जो आपको बॉल तो पता ही है, बहुत सारे लोग मुझसे ले भी चुके हैं, हमने कोरियर बॉल सारे लोगों को करवाई है नी पेन के लिए। ये नी पेन के लिए तो ये बॉल एक वरदान का काम करती है, क्योंकि इस बॉल से हम बहुत सारी एक्सरसाइज करते हैं। तो देखिए फोल्डिंग पोजीशन में हम इस तरह से नी को रख देंगे और दूसरा नी फोल्ड कर लेंगे ताकि हमारा बैक पे स्ट्रेस ना हो। अब सबसे पहले हमने काम करना है मेनिस्कस टीयर के लिए, तो इसी फोल्डिंग पोजीशन में हमने नी को प्रेस करते शुरू कर देना है। हम जो ऑस्टियोआर्थराइटिस के लिए एक्सरसाइज करते हैं उसमें हम नी को जब बॉल को प्रेस करते हैं तो 5 to 10 second का होल्ड करते हैं। इसमें हमने होल्ड कोई नहीं करना, फास्ट फास्ट प्रेस करते जाना है इसको, प्रेस स्टॉप प्रेस स्टॉप, पूरा complete press, complete press, stop, press stop, इस तरह से हमने प्रेस करते जाना है। 300 को मतलब तो टोटल हमने 100 टाइम्स करना है, ऐसा दिन में 3-4 बार कर लेना है, तो टोटल 300 हो जाएगा। एक बारी में जब आप शुरू करते हैं तो 50 to 100 times आपने प्रेस करना शुरू कर देना है। इससे क्या होगा, धीरे धीरे हमारा नी जो है वो एक्सटेंशन में जाना शुरू हो जाएगा, मेनिस्कस अपनी जगह ले लेगा। पर फ्लैप टीयर के लिए हमें थोड़ा सा और भी काम करना पड़ता है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहला हमारा एक्सरसाइज हो गया इसको बॉल को फास्ट फास्ट प्रेस करना। तो इसमें हमारा जो पैर है वो बिल्कुल सीधा रहना चाहिए, हील उठना नहीं चाहिए, और नी को आपने फास्ट फास्ट इसको प्रेस करते जाना है। तो ये होगी फर्स्ट एक्सरसाइज। सेकंड एक्सरसाइज में हमने पेशेंट को उल्टा लिटा देना है। तो नेक्स्ट एक्सरसाइज में मान लीजिए हमारा ये वाला नी जो था वो प्रॉब्लम वाला था, तो इस तरह से हमने पिल्लो के नीचे रख लेना है क्योंकि पूरा नी एक्सटेंड नहीं हो रहा। अब धीरे धीरे पेशेंट ने क्या करना है, इसको फोल्डिंग पोजीशन में लेके आना है। धीरे धीरे फोल्ड करते हुए फोल्ड करते हुए 90 डिग्री लाके फिर से पेशेंट ने इसको नीचे पुश कर देना है इस तरह से। अब फिर से इसको फोल्ड करेंगे, इस तरह से हमने धीरे धीरे फोल्ड करते जाना है, 90 डिग्री लाके इसको वापस लाते जाना है। तो इस तरह से हमने नीचे लाके यहाँ पे पिल्लो पे प्रेस करना होता है, क्योंकि प्रोन पोजीशन में जब हम उसको प्रेस करेंगे तो वो भी एक्सटेंशन का काम करेगा। तो इस तरह से हमारी एक्सटेंशन और खुलती जाएगी। तो ये थी हमारी दो एक्सरसाइज। अब चलते हैं अपनी थर्ड एक्सरसाइज की तरफ। तो अब चलते हैं अपनी थर्ड एक्सरसाइज की तरफ। उसके लिए हमें चाहिए ये लूप।
अब हमने क्या करना है, इसको लूप को हमने दोनों पैरों में इस तरह से डाल लेना है। ये लूप इसीलिए बेनिफिशियल होती है क्योंकि इसमें पूरी जगह होती है दोनों पैरों में फिक्स होने के लिए, और ये लूप इजीली अवेलेबल है, आप इसको बाय कर सकते हैं। नीचे जाके आप नंबर पे, जो नंबर आपको फ्लैश हो रहा है वहाँ जाके आप कोई भी प्रोडक्ट को ऑर्डर दे सकते हैं, आपको कोरियर करवा दिया जाएगा। अब इसमें क्या करना है, मान लीजिए हमारा लेफ्ट लेग इंजर्ड है, अब इस पैर ने सीधा रखना है, तो दूसरा पैर को हमने ऐसे लेग को एबडक्शन में लाके यहाँ से नी को होल्ड कर लेना है और टिबिया को यानी कि अपने पैर को, एंकल को पूरा हमने ट्विस्ट करना है, यानी कि रोटेट करना है बाहर की ओर, इसको एक्सटर्नल रोटेशन देना है। इस तरह से हमने एक्सटर्नली रोटेट करते करते इसको 10 टाइम्स रोटेट करना है। इससे क्या होगा, हमारा जो मेनिस्कस है उसमें थोड़ी सी जगह क्रिएट हो जाएगी और हमारी जो नी है थोड़ा सा और एक्सटेंशन में खुलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है meniscus tear में हमेशा नी लॉकिंग लगता है हमें और पूरा खुल नहीं पाता। तो इस तरह से नई रेंज लेके फिर से हमने 10 टाइम्स इसको एबडक्शन, हल्का सा एबडक्शन करके, और एक और ध्यान रखना है कि हमने इसमें जो अपना हिप है उसको नहीं एक्सटर्नली रोटेट करना। इस तरह से लोग हिप को रोटेट करेंगे वो गलत होगा। अपना यहाँ से पकड़ के, इससे आपको पता लगेगा जो फिबुला है वो आपको फील होगी कि इस तरह से हमारी जो पूरी लेग है वो एक्सटर्नली रोटेट हो रही है। तो टिबिया और इस तरह से हमने होल्ड कर लेना है और पैर को इस तरह से हमने एक्सटर्नली रोटेट करवा देना है। अब इसी तरह से जब हमने मीडियल रोटेशन करना है टिबिया का, तो हमने इसको हाथ में पकड़ लेना है क्योंकि वो ऑपोजिट साइड हो जाएगा तो पकड़ नहीं पाएगा। तो सबसे पहले हमने इस तरह से पकड़ लेना है हाथ में और इस लेग को पहले एडक्शन की तरफ लाना है ताकि हमें रेजिस्टेंस फील हो, और उसके बाद रोटेशन शुरू करना है मीडियली। इस तरह से हमने मीडियल रोटेशन शुरू कर देना है। इस थर्ड एक्सरसाइज को करते करते हम जैसे हमारे पास वो रोटेशन करेगा तो जगह खुलती जाएगी, क्योंकि हमने अपनी जगह ही क्रिएट करनी है एक्सटेंशन लाने के लिए। अब ये थर्ड एक्सरसाइज करने के बाद जब हमारे पास थोड़ी सी एक्सटेंशन आनी शुरू हो जाती है, रेंज खुलनी शुरू हो जाती है, तो उसके बाद हमने क्या करना है, उस एक्सटेंशन को पक्का करना है, वहां पे वीएमओ की स्ट्रेंथनिंग भी करनी है। अब उस पार्ट को स्ट्रेंथन करने के लिए हमें इस तरह से ये फोम रोलर चाहिए। मैं आपको फिर से बता रहा हूं कि जो भी आपको ये इक्विपमेंट चाहिए आप ऑर्डर दे सकते हैं नीचे लिखे नंबर पे। इस तरह से अब इसमें ध्यान रखना है कि हमने इसको नी के नीचे नहीं रखना, इसको थाई के नीचे रखना है। अब थाई के नीचे रख के हमने इसको थाई से प्रेस करना है। दूसरी लेग फोल्ड कर लीजिए ताकि बैक पे स्ट्रेस ना आए। अब थाई से प्रेस करते हुए सिर्फ लोअर लेग को हमने लिफ्ट करना है और पैर को अपनी तरफ खींच लेना है। इससे क्या होगा, जो हम एक्सटेंशन अचीव कर चुके हैं तो वो हमारा, हम उसको स्ट्रेंथन भी करना है। तो इस तरह से फोम रोलर को इस तरह से हमने थाई से प्रेस किया और लोअर लेग को उठा लिया, फिर पैर को स्ट्रेच कर लिया। इससे हमारा वीएमओ भी स्ट्रेंथन होता जाएगा, क्वाड्रिसेप्स मसल भी स्ट्रेंथन होता जाएगा, उससे हमारा और इंप्रूवमेंट आती जाएगी। क्योंकि इन्हीं एक्सरसाइज की वजह से ही हम अपने आप को meniscus tear को थोड़ा सा ठीक कर सकते हैं, क्योंकि जब meniscus tear होता है तो नी की स्टेबिलिटी बड़ी लूज हो जाती है, बड़ा हमें इफेक्ट आता है, जैसे गिव अवे इफेक्ट आता है क्योंकि नी लॉकिंग हो जाता है। तो ये एक्सरसाइज करके हम उसको ठीक भी कर सकते हैं। अब फिफ्थ एक्सरसाइज में हमें बॉल का यूज होगा। तो चलिए चलते हैं अब अपनी फिफ्थ एक्सरसाइज की तरफ। अब आपने इस बॉल का यूज देखा होगा, नी के नीचे रख के हम करते हैं, उसके बाद हम नी के बीच में रख के करते हैं। अब फर्स्ट टाइम हमने इस बॉल को इस तरह से एंकल के बीच में रख लेना है, मतलब लोअर, बिल्कुल टिबिया का लोअर पोर्शन जो आएगा एंकल के बीच में रख के, मेलियोलस के बीच में रख के। अब हमने दोनों अपने एंकल से इसको प्रेस करना है, टिबिया को इंटरनली रोटेट करते करते दोनों पैरों को इस तरह रोटेट करके इसको फिर से प्रेस करना है। इससे क्या होगा, हमारे एडक्टर मसल, वीएमओ मसल, जितने भी इंटरनल थाई मसल्स हैं वो स्ट्रांग होंगे। इससे भी हमारा जो मेनिस्कस है उसको सपोर्ट मिलती है, आसपास के जितने टिश्यूज हैं वो उसको होल्ड करते हुए नी को स्टेबिलिटी देते हैं, ताकि मेनिस्कस टीयर होने के बावजूद भी हमारा जो नी है वो स्टेबिलिटी ले सके। तो इसमें हमने क्या करना है, इस तरह से इंटरनली रोटेट करके टिबिया को दोनों को अपने बॉल को पैरों से प्रेस कर देना है। इसको 5 to 10 second hold करना है और यकीन मानिए इसका इतना अच्छा स्ट्रेस आता है नीचे बीच में हमारे एडक्टर मसल में इतना अच्छा स्ट्रेस आता है और इतनी अच्छी स्ट्रेंथ आएगी। तो ये थी हमारी फिफ्थ एक्सरसाइज। अब ये एक्सरसाइज, ये 5 की 5 एक्सरसाइज आपके medial meniscus, lateral meniscus tear में इनिशियल फेज में बहुत हेल्पफुल होंगी, क्योंकि उसके बाद थोड़ा एडवांस लेवल का एक्सरसाइज होता है, वो भी आगे जाके मैं वीडियो पब्लिश करता रहूँगा। उस जिसमें हमें एडवांस लेवल की थोड़ी सी जैसे पेन खत्म होता है, स्टेबिलिटी आती है, तो थोड़ी और स्ट्रेंथ लाने के लिए वो एक्सरसाइज होती है। तो इस तरह से आपने दोनों टेस्ट भी देख लिए, एक्सरसाइज भी देख ली, तो इस एक्सरसाइज को ज़रूर करिए। और साथ ही साथ आपने हमारा जो वीडियो लास्ट पब्लिश हुआ था, हमारा low back pain kit release की थी, हमने लॉन्च की थी, उसका आपने इतना अच्छा रिस्पॉन्स किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से हमारा जो 16th episode आएगा अब, उसमें हम नी प्रोडक्ट्स, जो हमारे नी पेन रिलीफ प्रोडक्ट्स हैं, उसको लॉन्च करेंगे, क्योंकि ये 15B episode है, तो इसके बाद हम डायरेक्टली 16th episode publish करेंगे जिसमें हमारे नी पेन रिलीफ प्रोडक्ट्स होंगे। वो प्रोडक्ट भी आप उसको भी इसी तरह से प्यार दीजिएगा। वैसे भी आप ऑलरेडी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दे रहे हैं हमारे सारे प्रोडक्ट्स को, सभी लोग मंगवाते हैं और उसको यूज़ करते हैं, क्योंकि आप जब इसको पता, जब हम इसे, हमारा जो पर्पज़ है ये प्रोडक्ट बताने का, वो यही है कि जब पेशेंट को पता लगेगा कि इस प्रोडक्ट का यूज़ क्या है, इसीलिए हमारे वीडियोस में इसका यूज़ बताया जाता है, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कैसे हो ये बताया जाता है। इसी में पता लगता है कि कैसे हम इसको यूज़ कर सकते हैं और कैसे हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि आपके शेयर करने की जो ताकत है उसी से लोगों को पता लगता है। जब उनके पास ये वीडियो आता है तो वो देखते हैं कि मुझे भी ये प्रॉब्लम है, मैं भी इसको यूज़ करूं या मैं भी ये एक्सरसाइज करूं, तो उनको घर बैठे ही रिलीफ मिलना शुरू हो जाता है। तो आप में बहुत ज़्यादा पावर है, ऐसे वीडियो को शेयर करते जाइए और हमारे चैनल का एक भी वीडियो मिस करने के ना हो आपसे, तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और साथ ही साथ हमारा जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा दीजिए ताकि आपकी कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो। Have a nice day, take care of yourself.